हेलो दोस्तों, एक बार फिर Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं आपका दोस्त एम एम आलम हार्दिक स्वागत करता है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम और उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम देखा, कुछ अलग अंदाज में देखा। हम लोगों ने कोशिश ये की कि हम चीज़ों को सिर्फ देखें और समझें ही नहीं, बल्कि उसका इस्तेमाल अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट में भी करें। उसी कड़ी में ही मैं अगला वीडियो लेकर के आया हूं, जिसमें उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम और उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम से कुछ क्वेश्चन बना करके लेकर के आया हूं। आप इस क्वेश्चन में भी यही देखेंगे कि कोशिश जो है वो आपको एक बेहतर समझ डेवलप करने में मदद, मेरी कोशिश जो है आपको एक बेहतर समझ डेवलप करने में मदद कर रही है, कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। और दूसरी जो कोशिश है वो ये है कि मैं आपको रट्टू तोता ना बनाऊँ। पढ़ाने का तरीका कुछ इस तरीके से रखूं जिससे आप पढ़ें और देखें तो एक ओवरऑल एक बेहतर समझ पैदा हो, चीज़ों को आप समझें और आपको आराम से आपके दिल और दिमाग में वो छा जाए, इस तरीके से छा जाए, इस तरीके से बैठ जाए कि आपको बहुत ज़्यादा बार बार उस चीज़ को पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। चलिए इसी कोशिश में, इसी कड़ी में हम आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत शासन अधिनियम को और किस नाम से जाना जाता है? ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है और आपको सामान्य तौर पर देखने को हर जगह मिल जाएगा, तो इसका उत्तर आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जैसे इसमें ऑप्शन आप देख रहे हैं, मॉन्टफोर्ड, मॉन्टफोर्ड सुधार है, मार्ले मिंटो सुधार है, चार्टर एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस है, मैकाले मिनट्स है। तो ये सभी चीज़ों में आप देखेंगे क्या कि ये मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड, अगर इसको पूरा पूरा देखें तो ये क्या है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार है। हमने इसको शॉर्ट में कर दिया है। कभी कभी होता है ये है कि स्टूडेंट जो है शॉर्ट नाम देखता है और उसके बाद ये है कि वो फंस जाता है, वो उसका उत्तर नहीं ढूंढ पाता है। इसलिए मैंने कोशिश किया है कि ये मॉन्टफोर्ड सुधार इसको दिया जाए नाम एक ऑप्शन के तौर पे, ताकि जो है आप इसको समझ सकें कि मॉन्टेग्यू फोर्ड चेम्सफोर्ड अगर नाम पूरा नहीं दिया हुआ है तो मॉन्टफोर्ड सुधार भी अगर है तो सही उत्तर क्या होगा, वही होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम देखने की कोशिश करते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, ये थोड़ा सा यू पी एस सी पैटर्न पे है। आप पैटर्न यू पी एस सी का भले ही है, लेकिन ये इस टाइप के जो प्रश्न होते हैं उस प्रश्न को अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे, समझेंगे और जो आपके दिमाग में थोड़ा सा हलचल करेगा तो जाहिर सी बात है कि आप जो है अपनी पढ़ाई को और बेहतरीन कर पाएंगे, है ना। तो ये प्रश्न आपको थोड़ा सा सोचने के लिए क्या करेगा, मजबूर करेगा। सामान्य तौर पर देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये किस टाइप का प्रश्न है, लेकिन मेरी कोशिश जो है वो ये है कि आप प्रश्न को, प्रश्न के माध्यम से आप बेहतर एक समझ डेवलप करें, आपके दिमाग में थोड़ा सा हलचल हो ताकि आपका दिमाग जो है ज़्यादा से ज़्यादा काम करने के लिए मजबूर हो जाए, है ना। तो इसमें हम देखते हैं दूसरा क्वेश्चन कि भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
पहला है, प्रांतों में एक पूर्ण उत्तरदायी सरकार के गठन का प्रावधान किया गया। हम लोगों ने उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम पढ़ा है, उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम पढ़ा है, तो उसके जो पॉइंट्स हम लोगों ने देखे हैं, समझे हैं, उसको आप क्या कीजिए, ध्यान में लेकर के आइए और उस आधार पर पहला ये जो ऑप्शन है, ये पहला जो कथन है, उसको आप देखिए ध्यान से। क्या है, प्रांतों में एक पूर्ण उत्तरदायी सरकार के गठन का प्रावधान किया गया। हम लोग जानते हैं कि जो भी विदेशी शासन है, विदेशी शासक हैं, वो पूर्ण उत्तरदायी सरकार की स्थापना से हमेशा कतराएंगे वो, है ना। और वही चीज़ें उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में भी दिखाई पड़ता है। हमने देखा कि जो उसका प्रस्तावना थी, प्रियम्बल था, उसमें ये कहा गया था कि भारत में हम एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, प्रयास करेंगे, है ना। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, वास्तव में उसमें क्या था, आंशिक रूप से उत्तरदायी सरकार की स्थापना की गई थी, है ना, ना कि पूर्ण रूप से एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना की गई थी, है ना। तो यहाँ पे ये जो है क्या हो गया आपका, गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, केंद्र में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद को द्विसदनी बना दिया गया। हमेशा याद रखिएगा कि वायसराय की कार्यकारिणी परिषद अलग है, है ना, और जो केंद्रीय जो विधान मंडल था उसको द्विसदनी बनाया गया था, न कि वायसराय की कार्यकारिणी परिषद को। वायसराय की कार्यकारिणी परिषद अलग थी और आपका जो है केंद्रीय विधानसभा अलग था। केंद्रीय विधानसभा को क्या किया गया था, द्विसदनी बनाया गया था, राज्य परिषद और केंद्रीय विधानसभा के रूप में। इसका मतलब यह है, ये भी क्या हुआ, गलत हुआ। अगर आप इसको ध्यान से नहीं देखेंगे, अगर ये कॉन्सेप्ट आप क्लियर नहीं है कि वायसराय की कार्यकारिणी परिषद और केंद्रीय विधानसभा अलग अलग है, तो इसका मतलब ये है कि आपको सिर्फ ये मालूम है द्विसदनी बना दिया गया, तो इस आधार पर आप इस आंसर को क्या मानेंगे, सही मानेंगे, इस कथन को आप सही मानेंगे। इसलिए ध्यान दीजिएगा थोड़ा। तीसरा जो है वो क्या है, वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में अतिरिक्त सदस्यों की संख्या बढ़ा करके साठ कर दी गई। ये भी ऑप्शन क्या है, गलत है, है ना। वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की में अतिरिक्त सदस्यों की संख्या बढ़ा करके साठ कर दी गई, ये भी ये भी गलत है, है ना। ये भी आपने क्या है, कहीं भी इस अधिनियम में पढ़ा नहीं है, इसका मतलब ये है कि ये गलत है। अगला है, केंद्रीय विधानसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या एक सौ चार निर्धारित की गई। अब केंद्रीय विधानसभा में हम लोगों ने क्या देखा था भाई, केंद्रीय विधानसभा में हम लोगों ने देखा था क्या, एक राज्य परिषद देखी थी, है ना, राज्य परिषद, है ना, जिसमें क्या किया गया था, साठ सदस्यों की बात की गई थी। साठ में से, है ना, चौंतीस जो है वो निर्वाचित होते थे और छब्बीस जो है वो मनोनीत होते थे। हम लोग ये देखा था। दूसरा जो था, द्विसदनी चूंकि बना दी गई थी, तो द्विसदनी में दूसरा क्या था, केंद्रीय विधानसभा। केंद्रीय विधानसभा की अगर हम बात करें केंद्रीय विधानसभा की अगर हम बात करें तो केंद्रीय विधानसभा में टोटल सदस्यों की संख्या क्या थी, एक सौ पैंतालीस कर दी गई। एक सौ पैंतालीस में एक सौ चार वो क्या थे, निर्वाचित थे और इकतालीस जो है आपके मनोनीत थे। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमने क्या देखा, केंद्रीय विधानसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या एक सौ चार कर दी गई, तो इसका मतलब ये केंद्रीय विधानसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या एक सौ चार कर दी गई। ये ऑप्शन आपका क्या है, बिल्कुल सही है, है ना। अब ये ऑप्शन सही है, तो अब इस आधार पर हमको क्या देखना है, सही उत्तर क्या है। ये कह रहा है केवल एक सही है, दूसरा ऑप्शन है केवल दो और तीन सही है, है ना। देखते चलिए आप, है ना। फिर तीसरा ऑप्शन है तीन चार सही है, है ना, और ये कह रहा है केवल चार सही है। तो हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने ये देखा कि इसमें ऑप्शन नंबर एक ए केवल एक सही है, ये गलत हो गया। दो और तीन सही है, हमने देखा क्या है, ये भी गलत हो गया। तीन और चार सही है, तीन और चार सही है, ये क्यों इस, क्योंकि इसमें चार सही है लेकिन तीन तो गलत है, इसलिए ये भी आंसर गलत हो गया। केवल चार सही है, ये हो गया आपका सही आंसर। ठीक है, तो ये प्रश्न जो है सिर्फ आपको क्या है, सोचने पे थोड़ा मजबूर कर रहा है, क्योंकि अभी शुरुआती अवस्था में हम लोग हैं, तो इसलिए वैसा प्रश्न का स्तर बहुत ज़्यादा ऊंचा करना अच्छी बात नहीं है। यहाँ तक जो भी किया गया है थोड़ा थोड़ा किया गया है, तो इसका मतलब ये है कि आप इस चीज़ को समझें, ऐसा क्यों किया जा रहा है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि आपके दिमाग पर थोड़ा जोर पड़े, है ना, इस तरह के प्रश्न। और आपके जो M P P S C की बात करें हम, तो वहाँ पर इस टाइप के प्रश्न अभी तक तो देखने को नहीं मिले हैं, है ना, लेकिन हम तैयार रहें तो ज़्यादा बेहतर है भाई। अगर इस तरह के प्रश्न बन जाए तो जाहिर सी बात है कि आप जो है प्लस में रहेंगे, आप ज़्यादा एडवांटेज में रहेंगे, है ना। और बाकी अब इसके बाद आप यू पी एस सी वगैरह के भी ख्वाब देखते होंगे, तो यू पी एस सी में तो इसी टाइप के प्रश्न बनते हैं, है ना। अदर स्टेट में भी जैसे यू पी वगैरह की बात करें तो इसी टाइप के प्रश्न बनते हैं वहाँ भी, है ना। तो ये सब चीज़ें जो हैं आपको क्या करेगी, ज़्यादा अवसर प्रदान करेगी और साथ ही साथ आपके दिमाग पे एक जोर डालेगी, आपका एक विकास भी होगा दिमाग का, आप कई दिशा में सोचेंगे और जो टफ क्वेश्चन रहेगा नो डाउट आपको मजबूर करेगा कि आप थोड़ी और ज़्यादा पढ़ाई करें। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये देखिए, ये यू पी एस सी के पैटर्न पे है, कथन और कारण, एसर्शन और आपका ये रीज़न उसका, है ना। इसको बहुत ध्यान से पढ़िए और ध्यान से पढ़ने के बाद इस टाइप के प्रश्न जो है यू पी एस सी में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। यू पी एस सी में, यूपी यू पी पी एस सी में, इन स, इन इन जगहों पे इस इस तरीके के प्रश्न जो है ज़्यादा देखने को मिलते हैं। आपके यहाँ भी पूछा जा सकता है, है ना, नहीं भी पूछा गया लेकिन इससे आपकी एक बेहतर समझ तो डेवलप होगी ना भाई, है ना। तो इसी को इसी संदर्भ में देखते हैं। तो इसमें कथन क्या कह रहा है, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के संदर्भ में यह कहा गया है कि एक हाथ से जो भारतीयों को दिया गया वह दूसरे हाथ से वापस ले लिया गया। हमने देखा है उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को जब हम पढ़ रहे थे तो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को पढ़ने के दौरान हम लोगों ने एक आलोचना के तौर पर इस स्टेटमेंट को लिया था कि एक हाथ से जो हमको दिया गया दूसरे हाथ से ले लिया गया, है ना। जैसे हम लोगों ने क्या देखा था, हम लोगों ने ये देखा था कि एक आरक्षित विषय बनाया गया था, जिसपे क्या था, गवर्नर जनरल, गवर्नर और उसकी परिषद का पूरा अधिकार था। और दूसरा जो था हस्तांतरित विषय, जिसपे क्या था, गवर्नर जनरल भारतीय मंत्रियों के मंत्रिमंडल के साथ मिलकर के हस्तांतरित विषयों पर क्या करता था, निर्णय लेता था, है ना। तो हम यहाँ क्या देख रहे हैं, अब यहाँ पे जो विषयों का बंटवारा के बाद, क्योंकि यहाँ ध्यान रखिएगा कि एक हाथ से जो दिया गया और दूसरे हाथ से ले लिया गया, इसका कारण में हम क्या देख रहे हैं, प्रांतीय विषयों का अतार्किक बंटवारा, है ना, प्रांतीय विषयों का अतार्किक बंटवारा। तो हम क्या देखते हैं, आरक्षित विषय, जैसे मान लीजिए क्या है कि आरक्षित विषय की बात करते हैं तो उसमें आपने क्या देखा, वित्त है, है ना, राजस्व है, ये सब चीज़ें जो है इसमें डाल दिया गया है, ठीक, इसमें डाल दिया गया, मतलब आरक्षित विषय में डाल दिया गया है ना। और साथ ही साथ अगर ये कहते हैं कि स्वास्थ्य है, सफाई है, अगर इसकी बात करते हैं, स्वास्थ्य सफाई जैसी चीज़ों की बात करें, स्थानीय स्वशासन की बात करें, ये सब चीज़ें जो है हस्तांतरित विषय में डाल दिया। तो अब यहाँ पे आप देख रहे हैं क्या कि ये जो चीज़ें हैं को बंटवारे के रूप में देखिए ज़रा, स्वास्थ्य है, सफाई है, इस पे भी कोई अगर आपको नीति और कानून अगर बनाना होगा तो इसके लिए आपको क्या है, वित्त की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। और वित्त पे, राजस्व पे जो भी निर्णय लेना है वो किसके पास है भाई, ये गवर्नर गवर्नर और उसकी परिषद के पास है, यानी गवर्नर के पास है। तो अब यहाँ पे क्या है कि आप कोई भी आ, कानून बना लीजिए, कोई भी नीति बना लीजिए, कोई भी स्कीम बना लीजिए, लेकिन अब उसको लागू करने के लिए किसकी ओर देखना पड़ेगा, आपको गवर्नर की तरफ देखना पड़ेगा, है ना। और गवर्नर चाहे तो उसको माने या ना माने, है ना। तो इसका मतलब ये है कि आप ये कह सकते हैं कि अतार्किक बंटवारा। और भी चीज़ें देख लीजिए, जैसे मान लीजिए क्या है कि आरक्षित विषय की बात करते हैं इसमें, तो आरक्षित विषय में क्या देखते हैं आप, जैसे मान लीजिए सिंचाई, है ना, सिंचाई सिंचाई जो है क्या किया गया, आरक्षित विषय में डाल दिया गया और हस्तांतरित विषय में कृषि डाल दिया गया। अब ये बताइए कि ये अतार्किक बंटवारा है या नहीं है, है ना अतार्किक बंटवारा। तो इस तरीके से क्या देखते हैं कि अतार्किक बंटवारा करके क्या किया गया है, एक तरीके से जो दिया गया है उसको दूसरे हाथ से वापस ले लिया गया है। तो यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि कथन और कारण दोनों सही है, है ना, ए और आर, एसर्शन और रीज़न दोनों सही है, और आर ए की सही व्याख्या करता है, मतलब जो कारण बताया गया है वो क्या है, जो कथन है उसकी सही व्याख्या करता है। अब इसको हम जोड़ लेते हैं, कथन और कारण को क्योंकि से जोड़ लेते हैं। उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के संदर्भ में कहा गया है कि एक हाथ से जो दिया भारतीयों को दिया गया वह दूसरे हाथ से वापस ले लिया गया। क्यों? क्योंकि प्रांतीय विषयों का अतार्किक बंटवारा किया गया था। तो यहाँ पे क्या हुआ, आपका सही आंसर आपका ए हुआ, यानी ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है। आपको सिंपल तरीके से देखने में जब आपने क्या है बहुत अंदर जाके अच्छे से पढ़ाई नहीं की है तो इस तरीके के प्रश्नों में आप ये देखेंगे और इसमें देखेंगे तो आपको लगेगा कि आ, बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, एक्चुअल में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे। लेकिन आप जब ये समझे हैं कि अतार्किक बंटवारा क्या है, किस तरीके से है और किस तरीके से अतार्किक बंटवारा जो है क्या कर रहा है, वास्तव में जो दिया जा रहा है उसको दूसरे हाथ से लिया जा ले लिया जा रहा है, इसको किस तरीके से क्या कर रहा है, जस्टिफाई कर रहा है, तो ये चीज़ें जो है आपको समझनी होंगी। इस तरीके के प्रश्नों को देख करके आप में एक बेहतर समझ डेवलप होगी। ठीक है, अगला चलते हैं। अगला है, देशी रियासतों के संदर्भ में नरेश मंडल के गठन के प्रावधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हम लोगों ने देखा है कि नरेश मंडल की जो एक बात की गई थी, हम लोगों ने पढ़ा है, अधिनियम में पढ़ा है। अब इसको डिस्क्लोज नहीं करते हैं, पहले क्या कीजिए आप ये सारे ऑप्शन देख लीजिए, उसके बाद फिर आप अपने दिमाग पर थोड़ा जोर डालिए। जोर डालने के बाद क्या कीजिए, सही उत्तर चुनिए, तब आपको समझ में आएगा कि हाँ वास्तव में ये चीज़ जो है आपके दिमाग पर थोड़ा सा क्या कर रही है, दबाव डाल रही है, है ना। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। देशी रियासतों के संदर्भ में नरेश मंडल के गठन के प्रावधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नरेश मंडल के गठन का प्रावधान उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में किया गया। अपने दिमाग पर थोड़ा जोर डालिए, जो आपने पढ़ा है ये उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में था कि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में, है ना। तो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में, तो इसका मतलब पहला ऑप्शन ये गलत हो गया, है ना। दूसरा था इसकी स्थापना लखनऊ में की गई, तो लखनऊ में नहीं, एक्चुअल में इसकी स्थापना जो है वो दिल्ली में की गई थी। इसकी स्थापना दिल्ली में की गई, इसका मतलब ये भी ऑप्शन गलत हो गया, है ना। तीसरा देखते हैं, बारी बारी से राज्यों के गवर्नर इसके पदेन अध्यक्ष होंगे। नहीं, ये भी चीज़ क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि पदेन अध्यक्ष के रूप में किसको नामित किया गया, वायसराय। वायसराय ही क्या होता था, इसका अध्यक्ष होता था। ठीक है, अगला जो है वो क्या है, इसके प्रथम चांसलर अवध रियासत के राजा वीरभद्र सिंह हुए। नहीं, हम लोगों ने पढ़ा था क्या, वीरभद्र सिंह नहीं बल्कि अवध रियासत के भी नहीं थे, वो क्या थे, बीकानेर, बीकानेर रियासत के थे। और वो कौन थे भाई, राजा गंगा सिंह, राजा गंगा सिंह। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखिए ज़रा, ये क्या हुआ आपका, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, इन चारों ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा, कोई सही नहीं है, इसका मतलब चारों ऑप्शन गलत है इसमें। क्लियर हुआ? ठीक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा सीधा क्वेश्चन बनाया जा सकता था, लेकिन सीधा सीधा क्वेश्चन बनाने में आपको जो पढ़ाई करनी है, समझ वाली पढ़ाई करनी है, है ना, और इस तरीके से पढ़ना है कि वो एक तरीके से स्थायी हो जाए आपके दिमाग में, दिल में बैठ जाए अच्छे तरीके से, तो इसका मतलब ये है कि इन सारी एमसीक्यूज़ को जो है आपको इसी नज़रिए से देखना होगा। ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्था समिति की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के प्रावधानों के अंतर्गत नहीं की गई थी, है ना। तो ली कमीशन, ली कमीशन हम लोगों ने देखा था क्या कि प्रथम बार जो है वहाँ लोक सेवा आयोग की बात की गई थी उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में भारत में स्थापित करने के लिए। तो वहाँ पे क्या है उसी जो अधिनियम के जो प्रावधानों के अंतर्गत ही क्या किया गया था, एक ली कमीशन का गठन किया गया था, ली कमीशन। और इसी की उन्नीस सौ चौबीस में, ये उन्नीस सौ चौबीस में ली कमीशन का गठन किया गया और इसी की सिफारिश के आधार पर उन्नीस सौ छब्बीस में नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स में क्या किया गया था, केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया था। ठीक है, अगला जो है वो क्या है, साइमन कमीशन। तो आपने देखा होगा क्या कि इसमें एक प्रावधान था उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में कि अगले दस वर्षों में इस अधिनियम के लागू होने के दस वर्षों पश्चात जो है इसकी समीक्षा के लिए, रिव्यू के लिए एक कमीशन का गठन किया जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि उसी प्रावधान के अंतर्गत ही क्या गया, साइमन कमीशन का भी गठन किया गया। ठीक, ये चीज़ आपने देखा। तीसरा जो है नरेश मंडल, अभी हम चर्चा कर चुके हैं कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में देशी रियासतों का एक नरेश मंडल की स्थापना करने की बात की गई थी, एक प्रावधान किया गया था, इसका मतलब ये भी सही है, है ना। चौथा जो है क्या है, राज्य लोक सेवा आयोग का गठन करने की बात की गई है ना। तो राज्य लोक सेवा आयोग नहीं बल्कि ये क्या है, केंद्रीय लोक सेवा आयोग की बात की गई थी, है ना। तो ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। ठीक है, तो ये बहुत क्लोज क्लोज टाइप के जो है ऑप्शन रहते हैं, बहुत क्लोज होते हैं, जो क्या है ज़्यादा से ज़्यादा कन्फ्यूज़न पैदा करते हैं। और कन्फ्यूज़न वहाँ ज़्यादा होता है जहाँ पे अगर एक स्टूडेंट की बात करें हम तो बहुत अच्छे से उसने पढ़ाई नहीं की है तो कन्फ्यूज़न ज़्यादा होता है। अगर वो बहुत अच्छे से उसको पढ़ा है, अच्छे से समझा है, सिर्फ याद नहीं किया बल्कि समझ के पढ़ा है, तो ऐसे जो क्लोज ऑप्शंस होते हैं उस क्लोज ऑप्शन में क्या होता है, वो अपने आप ही वो क्या करता है, वो सही आंसर निकाल लेता है, है ना। तो यही कोशिश करना है कि क्लोज ऑप्शन भी अगर दे आपको तो आप वहाँ से क्या करें, अपना उत्तर जो है बेहतर तरीके से चुन सकें, सही उत्तर चुन सकें। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। फिर हम कथन कारण वाले क्वेश्चन पे आते हैं। एसर्शन है श्री श्रीमती एनी बेसेंट, थोड़ा सा ये अलग हटके है ना। जब आप उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम पढ़ेंगे, मैं आपको मजबूर करना चाहूँगा इस बात के लिए कि आप जो है सिर्फ यही पढ़ाई नहीं है बल्कि आपको खुद से भी, हम लोगों ने एक आपको दिशा दी है, आप मैक्सिमम कोशिश किया ये है कि आपको सब कुछ जो एग्ज़ाम में ज़रूरी है वो आपको मिल जाए, लेकिन आपको इससे भी अलग हट करके क्या करना है, काम करना है, या इससे भी आगे बढ़ के काम करना है, वो ये कोई भी एक ऑथेंटिक बुक जो है वो ज़रूर पढ़िए आप, है ना। Competition Community की तरफ से भी जो नोट्स वगैरह है वो प्रोवाइड कराए जाते हैं, पूरा कंप्लीट नोट्स है यहाँ पे, आप उसको भी आप देख सकते हैं, या फिर कोई ऑथेंटिक बुक जो है वो आप उसको क्या कीजिए, आप देखिए, परचेज़ कीजिए और पढ़िए उसको। और इस तरीके की पढ़ाई करने से आपका फिर क्या होगा, एक बेहतर समझ के आधार पर, जैसे नाइनटीन नाइनटीन का अधिनियम के बारे में आप जब आप बात करेंगे इस तरीके से पढ़ाई करके, और कोई दूसरा बंदा जो सिर्फ उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम ही पढ़ा हुआ है, तो आपके और उसके बात करने में, आपके उसके लिखने में, आपके उसके उत्तर देने में, और साथ ही साथ जब इंटरव्यू में जाएंगे वहाँ पे जब अपने आप को आप अपीयर करेंगे तो वहाँ भी आप क्या करें, सभी लोगों से भीड़ से आप एक तरीके से अलग ही नज़र आएंगे, है ना।
तो ये कोशिश जो है उसी दिशा में है, उसी दिशा में वो मेरे ही सिर्फ कोशिश से या Competition Community की सिर्फ कोशिश से या और किसी की कोशिश से नहीं हो पाएगा पूरा, बल्कि आपको ज़्यादा कोशिश करनी पड़ेगी, ठीक है ना। एक बेहतर स्टूडेंट बनना आपकी पहली कोशिश होनी चाहिए, ठीक। चलिए हम देखते हैं इस चीज़ को। यहाँ पे थोड़ा सा उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम से लगा सटा हुआ है, लगा हुआ है, उसके साथ रिलेशन है, लेकिन आपको आमतौर पर जो आप लोग पढ़ते हैं उसमें इस तरीके की चीज़ें आपको देखने कम मिलती है ना। थोड़ा सा हम इसको यहाँ विस्तारित कर रहे हैं, देखने की कोशिश करते हैं। एसर्शन क्या है, श्रीमती एनी बेसेंट ने होम रूल आंदोलन को समाप्त करने का निर्णय लिया, ठीक है। और दूसरा जो है वो क्या है, उसका कारण बताया गया है कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में भारत में उत्तरदायी सरकार की स्थापना का वादा किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही आंसर है ये तो आप जानते ही हैं कि उत्तरदायी सरकार की स्थापना का वादा किया गया था, है ना। और ये भी आपका कथन जो है ये भी सही है कि श्रीमती एनी बेसेंट ने होम रूल आंदोलन को समाप्त करने का निर्णय लिया, ये भी सही है, है ना। तो अब यहाँ पे जब आपको ये पता है ये सही है, और इनका जो उद्देश्य था होम रूल आंदोलन का, नाम से ही स्पष्ट है कि भारत में एक उत्तरदायी सरकार, अपनी सरकार स्थापित करने की इन्होंने मांग रखी थी, इसके लिए इन्होंने आंदोलन भी चलाया था। तो अब अगर ये जो आंदोलन जो है इसके आधार पर ये इन्होंने ये देखा कि ये जो मांग इनकी थी वो अगर इससे पूरी हो रही है जो कि वादा किया गया था उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में, तो इसी आधार पर उन्होंने क्या किया, होम रूल आंदोलन को वापस लेने का निर्णय ले लिया। तो इसका मतलब कथन और कारण दोनों सही है, और जो कारण है वो कथन के क्या करता है, सही व्याख्या करता है। मतलब ये क्या हुआ, आपका पहला आंसर सही है इसका, ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही है। क्लियर हुआ रहा है कि नहीं हो रहा है? तो ये प्रश्न आपको ये बताता है कि आपको अपनी पढ़ाई भी करनी है, है ना। कोई आपको नहीं बना सकता है, आप खुद बनेंगे। हम लोग जितने भी लोग हैं, जहाँ भी आप बाहर अपने सराउंडिंग्स में देखते हैं, वो सभी लोग आपका साथ देने के लिए है ना। आप सबका साथ लीजिए, लेकिन आपको अपनी दिशा और दशा बदलने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपनी मंजिल पाने के लिए आपको अपनी कोशिशें खुद करनी पड़ेंगी, है ना। और अगर ये तरीका आपको अच्छा लग रहा है, अगर इससे लगता है कि आपको इसका फ़ायदा मिल रहा है, आपकी पर्सनालिटी, आपकी सोच में कुछ फ़र्क आ रहा है, आपके दिमाग पे कुछ ज़ोर पड़ रहा है, तो अगर ये तरीका आपको बेहतर लग रहा है तो इसको आप अपना सकते हैं, इसको आगे लेके जा सकते हैं। और मुझे जहाँ तक लगता है कि इसका फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। उन्नीस सौ उन्नीस और उन्नीस, देखिए ये क्या है, तुलनात्मक अध्ययन। मतलब अगर आप ये कहते हैं कि एक पढ़ा लिखा व्यक्ति जो होता है, एक पढ़ा लिखा व्यक्ति क्या होता है भाई, वो बहुत तार्किक होता है, है ना। और अगर हम सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में बात करें, सोशल साइंस के संदर्भ में बात करें, तो वहाँ पे जो तार्किकता है, वैज्ञानिकता है, उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ होती है, वो क्या होती है, कॉम्परेटिव स्टडी, तुलनात्मक अध्ययन, ठीक है ना।
क्योंकि आप जानते हैं कि समाज में कोई भी चीज़ एब्सोल्यूट नहीं है, विशुद्ध नहीं है। जो आपके जो दूसरे जो भौतिक विज्ञान वगैरह हैं, है ना, तो वहाँ पे क्या है, चीज़ें एब्सोल्यूट होती हैं, विशुद्ध होती हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्या है, मानव व्यवहार की बात करें तो वहाँ पे कुछ भी विशुद्ध नहीं होता है, सब चीज़ क्या होता है, सापेक्षिक होता है, रिलेटिव होता है, है ना। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि पढ़ा लिखा जो व्यक्ति होगा वो बहुत ज़्यादा तार्किक होगा, उसका दृष्टिकोण वैज्ञानिक होगा। इसी चीज़ को यू पी एस सी और अन्य जो है राज्य लोक सेवा आयोग जो हैं वो क्या करते हैं, जो स्टूडेंट होते हैं, जो एस्पिरेंट्स होते हैं, उसमें वो क्या करते हैं, देखने की कोशिश करते हैं कि इस बच्चे में या इस स्टूडेंट में या इस एस्पिरेंट में ये क्वालिटी है कि नहीं है, मतलब बेहतर तरीके से उतना तुलनात्मक अध्ययन कर पाता है कि नहीं कर पाता है, है ना। तुलनात्मक अध्ययन अगर कर पाता है तो इसका दृष्टिकोण वैज्ञानिक होगा। और तुलनात्मक अध्ययन में ही, जैसे मान लीजिए मेंस का क्वेश्चन अगर बनता है तो मेंस के क्वेश्चन में तुलनात्मक अध्ययन वाले क्वेश्चन जो है ज़्यादा बनते हैं, क्रिटिकल एनालिसिस यानी आलोचनात्मक मूल्यांकन वाले जो प्रश्न है वो ज़्यादा बनते हैं। क्यों बनते हैं भाई? वो आपकी पर्सनालिटी को चेक करते हैं, है ना। अगर आप तुलनात्मक अध्ययन कर रहे हैं तो तुलनात्मक अध्ययन में क्या पता चलता है, आपके वैज्ञानिक दृष्टिकोण का पता चलता है। तुलना करने के दौरान आप कितना मूल्य निरपेक्ष हैं, कितना वस्तुनिष्ठ हैं, इसका पता भी उससे चलता है, है ना भाई। और तुलनात्मक अध्ययन से क्या पता चलता है, आपका दृष्टिकोण जो है कितना वैज्ञानिक है, है ना। और साथ ही साथ जो है आलोचनात्मक मूल्यांकन की बात करें हम, तो आलोचनात्मक मूल्यांकन में नो डाउट इस टाइप की संभावना ज़्यादा रहती है कि कोई ऐसा प्रश्न पूछ दिया गया जहां आम तौर पे एक आम लड़के का जो है उस मामले में विचार जो है बड़ा ही एकदम मतलब एक तरीके से कह सकते हैं एक्सप्लोसिव टाइप का है, मतलब उसको बहुत ज़्यादा वो चीज़ बुरी लगती है, तो लिखना शुरू करेगा तो क्या लिखेगा, वो ऐसी चीज़ें लिखने लगेगा जिससे कि उसकी पता ये बात पता चलेगी कि वो उस चीज़ से बहुत ज़्यादा नफरत करता है, वो पूरी अपनी नफ़रत, अपने गुस्सा, अपना भड़ास सब निकाल कर रख देगा, है ना। लेकिन एक प्रशासनिक अधिकारी को क्या होना है, पिछले बार पिछले वीडियो में भी हम लोगों ने इस बात पर चर्चा की थी कि उसको गुस्सा नहीं होना है, इमोशनल नहीं होना है, उसको बहुत तार्किक बनना है, वस्तुनिष्ठ होकर के उसको निर्णय लेना है। संविधान भी यही कहता है, प्रशासनिक अधिकारी को तो सबको देखना है ना भाई। तो यहाँ पे अगर आप किसी समुदाय या किसी व्यक्ति या किसी भी चीज़ के लिए आप एक नफ़रत रखते हैं तो वहाँ पे जाहिर सी बात है कोई भी नीति अगर लागू करनी होगी तो आप क्या हो जाएंगे, वहाँ पे आप थोड़ा सा इनएक्टिव हो जाएंगे या फिर उसका काफ़ी हद तक विरोध भी करने लगेंगे, अरे हो गया जाने दो, इस टाइप का, है ना, जो कहीं से भी एक अच्छे प्रशासनिक अधिकारी का गुण नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, वो इसी सोच के साथ बनाए जा रहे हैं कि आप में एक समझ विकसित की जा सके कि आपको अगर क्रिटिकल एनालिसिस पूछ रहा है, आलोचनात्मक मूल्यांकन पूछ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आलोचनात्मक मूल्यांकन में आप अपने आप को सीमित रखें, ऐसा ना हो कि अपनी पूरी भावनाएं जो नफ़रत है वो सब बाहर निकाल कर रख दें, है ना। मतलब यह है कि वो चीज़ अगर अंदर आपके अंदर है ही नहीं नफ़रत वाली चीज़, तो जाहिर सी बात है आपके लिखने और बोलने में निकलेगा ही नहीं, वो बाहर ही नहीं आएगा, जो आप एक्चुअल में है वही चीज़ें बाहर आएंगी। दूसरी चीज़ है तुलनात्मक अध्ययन कराता है तो तुलनात्मक अध्ययन में आपका दृष्टिकोण देखना चाहता है कि वो आप कितने वैज्ञानिक दृष्टिकोण वाले हैं, है ना।
आप खुद इस चीज़ को समझिएगा या फिर आप इस चीज़ को लिख करके रख लीजिए कि एक अच्छे प्रशासनिक अधिकारी में कौन कौन से गुण होने चाहिए। तो इसका मतलब पहला पॉइंट हम लोग हम लोगों ने देखा क्या, वैज्ञानिक दृष्टिकोण होना चाहिए, जो कि सामाजिक विज्ञान में तुलनात्मक अध्ययन से ही आता है, ठीक है ना। और दूसरा जो है आपके अंदर जो है वो नफ़रत, बदला लेने की भावना, बहुत ज़्यादा इमोशनल होना, ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें किससे देखी जाती है, किस प्रकार के प्रश्नों से चेक किया जाता है, आलोचनात्मक मूल्यांकन वाले प्रश्नों से आपके अंदर वो चीज़ें चेक की जाती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और ये प्रश्न भी उसी सोच के आधार पर बनाया गया है। मेरा उद्देश्य कतई ये नहीं है कि मैं आपको रट्टू तोता बनाऊँ, मेरा उद्देश्य ये है कि आप इस तरीके से पढ़ाई करें कि वो जो पढ़ रहे हैं वो आपकी पर्सनालिटी को निखारे और इस तरीके की पर्सनालिटी डेवलप करे कि आप जो है mains, pre pre mains, interview तीनों जगह पे आप क्या हों, बेस्ट हों। यहीं तक नहीं बल्कि जब आप फील्ड में उतरें काम करने के लिए तो वहाँ भी आप क्या हों, बेस्ट हों, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ हम तुलनात्मक अध्ययन करते हैं। तो यहाँ पे प्रश्न क्या है भाई, उन्नीस सौ उन्नीस और उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम का तुलनात्मक अध्ययन करते हुए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। तो इसमें हम लोग चलिए विचार करते हैं। पहला जो इसमें कथन दिया गया है वो यह है कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में प्रस्तावना शामिल थी जबकि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में नहीं। सही बात है, ये ये ऑप्शन, ये जो कथन है ये बिल्कुल सही है, क्योंकि हमने देखा कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में ही प्रस्तावना है, बाकी किसी अधिनियम में हमको दिखाई नहीं पड़ती है। तो यहाँ पे बिल्कुल बात सही है कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में प्रस्तावना शामिल थी जबकि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में शामिल नहीं थी। ये बिल्कुल सही कथन है। दूसरा कथन हम देखते हैं, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में प्रांतीय स्तर पर द्वैध शासन का प्रावधान था जबकि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में केंद्रीय स्तर पर था। बिल्कुल सही बात है। हमने क्या देखा कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में प्रांत के स्तर पर क्या क्या शुरू किया गया, द्वैध शासन की शुरुआत की गई है ना। फिर उसके बाद उन्नीस सौ सत्ताईस में जब साइमन कमीशन आता है तो साइमन कमीशन ने क्या रिपोर्ट में हमने जो सुझाव दिया वो क्या दिया कि भाई प्रांतों में जो द्वैध शासन है उसको समाप्त कर दिया जाए और प्रांतों में क्या है एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना की जाए। उसके तहत क्या किया गया, उस रिपोर्ट के तहत प्रांतों में जो द्वैध शासन था उसको समाप्त कर दिया गया और उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में क्या किया गया, उसको केंद्र के स्तर पर क्या किया गया, लागू कर दिया गया। तो ये आपका क्या है, दूसरा ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। तीसरा जो है वो क्या है, सांप्रदायिक निर्वाचन का विस्तार दोनों अधिनियमों में किया गया। जैसे कि हमने देखा क्या कि उन्नीस सौ उन्नीस का जो अधिनियम था, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में हमने क्या देखा, उन्नीस सौ नौ के अधिनियम में एक आ, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की बात की गई थी, है ना। फिर उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में उसका विस्तार कर दिया गया, एंग्लो इंडियंस के लिए, सिखों के लिए और यूरोपियंस के लिए क्या किया गया, वो उसका विस्तार किया गया, यानी सांप्रदायिक निर्वाचन का, है ना। और फिर उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में हम क्या देखते हैं, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में दलितों के लिए, महिलाओं के लिए, जैसे इन लोगों के लिए क्या किया गया, ये सांप्रदायिक निर्वाचन का विस्तार किया गया। तो मतलब ये है कि सांप्रदायिक निर्वाचन का विस्तार दोनों अधिनियमों में किया गया, ये भी क्या है ऑप्शन बिल्कुल सही है, है ना। फिर आते हैं अगला ऑप्शन में, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में भारत सचिव के कार्य को सीमित किया गया, जबकि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में भारत परिषद को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, हमने ये देखा था कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी तो एक तरीके से इसके बाद जो है सारी व्यवस्था ही बदल गई, है ना। भारत में जो अंग्रेज़ों का शासन था उसके बाद क्या गया, पूरा पूरा शासन ही एक तरीके से क्या हुआ, तरीका ही पूरा बदल गया, है ना। इसके तहत क्या किया गया, अब जो है सीधा जो है ब्रिटेन ब्रिटिश क्राउन के हाथ में चला गया भारत का शासन, और जो यहाँ सत्ता संचालन करना था उसके लिए एक पद का सृजन किया गया, भारत सचिव। भारत सचिव, है ना। ये क्या था, भारत के मामले में, भारत के शासन शासन के मामले में होलसेल था, मतलब सबसे प्रमुख था, और इसके निर्देश पे ही, इसके आदेश पे ही जो है भारत में वायसराय जो है अपना काम करता था, है ना। और इस भारत सचिव को मदद करने के लिए, असिस्ट करने के लिए पंद्रह सदस्यीय जो है एक परिषद बनाई गई थी, और ये पंद्रह सदस्यीय जो परिषद थी वो क्या थी, ये भारत सचिव के लिए सलाह देने का काम करते थे, है ना। निर्णय जो भी लेना है सचिव को ही लेना, भारत सचिव को ही लेना है, लेकिन ये पंद्रह सदस्य जो है क्या करते थे, इनको मदद करते थे शासन प्रशासन में, ठीक है ना। तो अब यहाँ देखने वाली बात ये है कि हमने क्या देखा यहाँ पे, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में भारत सचिव के कार्य को सीमित किया गया, बिल्कुल सही बात है। हम लोग ने क्या देखा था, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में, इसकी पृष्ठभूमि भी हमने देखी थी कि लखनऊ समझौता जो हुआ था कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में, उसमें ये मांग रखी गई थी कि जो भारत सचिव है वो ब्रिटेन में बैठ के काम करता है, उसका जो वेतन भत्ता है वो भारत क्यों देता है, उसको तो ब्रिटिश सरकार को ही ब्रिटेन से ही देना चाहिए था, है ना। ये मांग की गई थी। तो इसी संदर्भ में क्या किया गया, एक परिवर्तन देखा गया। वो क्या देखा गया कि जो भारत सचिव है, भारत सचिव है, भारत सचिव के दो प्रकार के कार्य थे। एक था क्या, पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव, और दूसरा जो था वो क्या था, एजेंसी वर्क, है ना। एजेंसी वर्क जैसे आपको पहले भी समझाया जा चुका है कि एजेंसी वर्क जैसे कि एम्बेसी वगैरह होती है ना, जहाँ पे राजदूत वगैरह रहते हैं, जैसे अपने देश के विभिन्न देशों में है ना, तो उसी को ही एम्बेसी कहते हैं। वहाँ पे जो कार्य किया जाता है वो एक प्रकार का एजेंसी वर्क है ना। तो भारत के राजदूत के रूप में एक कार्य हो गया ब्रिटेन में, किसका, भारत सचिव का, और दूसरा पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव जो राजनीतिक और प्रशासनिक जो कार्य थे वो कार्य, ये दोनों कार्य थे। अब वहाँ पे जब ये मांग की गई कि भाई इसका वेतन भत्ता जो है वो क्या होना चाहिए, ब्रिटेन को देना चाहिए ना कि भारत को देना चाहिए, तो उन्होंने क्या किया, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में ये परिवर्तन लाया कि भारत सचिव के कार्य को क्या किया गया, सिर्फ यहाँ तक सीमित कर दिया गया, ठीक है। और ये जो भारत सचिव का कार्य जो है यहाँ तक सीमित कर दिया गया, तब क्या है, इसका जो वेतन भत्ता था वो क्या दिया गया, ब्रिटेन के द्वारा दिया गया, ठीक है, एक ब्रिटेन के द्वारा इसको दिया जाने लगा और जो इसका जो एजेंसी वर्क था इससे अलग कर दिया गया। इससे अलग करके क्या किया गया, एक हाई कमिश्नर ऑफिस का गठन किया गया ब्रिटेन में। और ये जो हाई कमिश्नर ऑफिस जो ब्रिटेन में जो गठित किया गया, इसका स्थापना की गई, तो इसके जो वेतन भत्ते जो खर्चे थे वो क्या किए गए, भारत पर भारित किए गए। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या देखा, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में भारत सचिव के कार्य को सीमित किया गया, बिल्कुल सीमित किया गया। ये दो प्रकार के कार्य थे, अब क्या है, एक ही प्रकार का कार्य उसके पास रह गया। दूसरा जो है हम क्या देखते हैं इसके आगे कि जबकि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में भारत परिषद को समाप्त कर दिया गया। ठीक है ना, ये जो भारत सचिव के जो भारत परिषद था पंद्रह सदस्यीय जो था, इसको क्या किया गया, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में समाप्त कर दिया गया। ये भी सही है। इसका मतलब हम क्या देखते हैं, चारों ऑप्शन सही है। तो सही आंसर कौन सा होगा, चारों सही है। ठीक है, क्या आपके दिमाग पे थोड़ा जोर पड़ रहा है? जोर पड़ रहा है तो अच्छी बात है, अगर आप नहीं कर पा रहे हैं एकदम तुरंत तो इसका मतलब ये और अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि ये आपको मजबूर करेगा कि आप मेहनत करना शुरू करें, पढ़ाई करें। जब तक आप ये काम नहीं करेंगे तब तक आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। ठीक है, चलिए हम अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दो ये सीधा सीधा क्वेश्चन है। अब चूंकि सीधा सीधा क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि इस टाइप के क्वेश्चन को भी इसमें शामिल करना था। द्वैत शासन प्रणाली की अवधारणा के प्रणेता थे लियोनल कार्टिस, है ना, लियोनस लियोनल कार्ट, एक्चुअल में इनका नाम जो है लियोनल कार्टिस ये था। ठीक है, तो ये ऑप्शन आएगा, तो यही ऑप्शन आप रखिएगा। ठीक, अगला है भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के निर्माण में निम्नलिखित में से किस या किन घटना या घटनाओं का प्रभाव दिखाई पड़ता है। हम लोगों ने पृष्ठभूमि पढ़ी थी उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में, है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि वो जो आपने पढ़ा है उसको दिमाग में रखिए, थोड़ा सा उस पर क्या है जोर डालिए और उसके बाद इस प्रश्न को देखिए और सही उत्तर चुनने की कोशिश करिए। चलिए चलते हैं। पहला है मॉन्टेग्यू का अगस्त घोषणा। हमने देखा था क्या कि ये उन्नीस सौ सत्रह में मॉन्टेग्यू ने अगस्त में घोषणा की थी। वो घोषणा क्या थी कि भारत में हम उत्तरदायी सरकार की स्थापना करने जा रहे हैं। ठीक है ना, तो जाहिर सी बात है उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में इसका एक बहुत बड़ा प्रभाव दिखाई पड़ता है। इसी घोषणा के बाद जो है वो मॉन्टेग्यू भारत आए और चेम्सफोर्ड के साथ घूमे पूरे भारत भर में, और फिर क्या किया उन्होंने, एक जो मांग और जो मांग की जो एक लिस्ट है वो तैयार की, उसको एक रिपोर्ट का शक्ल दिया और उसी रिपोर्ट के आधार पर ही क्या हुआ, उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम ब्रिटेन के संसद में बना और पारित हुआ। ठीक है, अगला जो है वो क्या है, होम रूल आंदोलन। हमने देखा होम रूल आंदोलन ने क्या किया था, भारत में एक अपनी सरकार के लिए, है ना, स्वशासन के लिए क्या किया था, आ, देश के लोगों के अंदर एक जो है चेतना जागृत की थी, लोगों को जागरूक किया था, है ना, और लोग जो है इस तरीके की उम्मीदें भी करने लगे थे। तो ये भी आप देख सकते हैं क्या कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के निर्माण में ये जो है होम रूल आंदोलन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा किया, ठीक है ना। फिर उसके बाद क्या है, लखनऊ समझौता। लखनऊ समझौता जो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में उन्नीस सौ सोलह में हुआ था, है ना, उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। तो अब ये उन्नीस सौ सोलह में जो लखनऊ समझौता हुआ था, इसमें ही कई सारी मांगें रखी गई थी, है ना। कुछ मांगें जो रखी गई थी उसको भी हम देखते हैं। हमने जब उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम पढ़ा था तो हमने इस बात को समझा था कि कौन कौन सी चीज़ें जो है लखनऊ समझौते की वो क्या है उन्नीस सौ उन्नीस में आपको परिवर्तन के तौर पर दिखाई पड़ती हैं या फिर उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के बनने में दिखाई पड़ती है, है ना। तो उन मांगों को हम समझ चुके हैं। तो इसका मतलब ये है कि लखनऊ समझौता भी क्या है, वो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के निर्माण में अपना प्रभाव छोड़ता है, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं जिन्ना के चौदह सूत्र, है ना। तो ये जिन्ना के चौदह सूत्र की हम बात करें तो उस समय आप इसी बात से समझ सकते हैं कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में समझौता हुआ है, तो जिन्ना जो है अपना अलग से कोई चौदह सूत्र दे करके जो है बॉदरेशन पैदा नहीं करेंगे, है ना। तो ये जिन्ना का सूत्र इम्पोर्टेंट था, ये उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में इसका प्रभाव दिखाई पड़ता है, है ना। ये जिन्ना के अब उस समय का जब ये समय जो है ये उन्नीस सौ सत्ताईस में आपका जब ये साइमन कमीशन आया, है ना, फिर उसके बाद नेहरू रिपोर्ट, है ना, नेहरू रिपोर्ट, इसी समय जो है क्या है जिन्ना ने क्या किया, चौदह सूत्र दिए, है ना। मुसलमानों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मांगे रखी गई, उनके हितों के लिए मांगे रखी गई, इन सब चीज़ों का प्रभाव भी आपको दिखाई पड़ता है उन्नीस सौ पैंतीस में। और आपको ये पता है कि अंग्रेज़ सरकार जो उस समय जो एक जनभावना बहुत ज़्यादा तेज़ी से उभर उभर रही थी, और इसके अलावा सविनय अवज्ञा आंदोलन वगैरह सब कुछ हुआ उस दौरान। तो उनकी कोशिश यही थी कि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में ऐसा प्रावधान किया जाए कि कांग्रेस में कुछ लोगों को खुश करके उनसे अलग कर दिया जाए, ताकि जो है कांग्रेस कमज़ोर पड़े और इस प्रकार की किसी प्रकार की जो एक जो बहुत बड़ी चुनौती मिल रही थी उनकी सत्ता को, उसको क्या किया जा सके, कमज़ोर किया जा सके, उसको क्या किया जाए, रोका जा सके, है ना। तो ये सब चीज़ें जो है उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में हम देखते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जिन्ना के चौदह सूत्र जो है वो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के निर्माण के लिए बहुत ज़्यादा मतलब आ, मतलब जिम्मेदार थे ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उस समय आया ही नहीं था ना। तो ये आपका क्या हुआ, कट हुआ। अब देखते हैं इसमें सही आंसर क्या हुआ भाई। हम लोग देखते हैं एक दो तीन सही है, तो इसका मतलब एक दो तीन किस में है भाई, एक दो तीन सही है, ये वाला जो है आपका ऑप्शन सही है, ठीक, क्लियर है, है ना। चलिए हम आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, फिर से कथन कारण वाला क्वेश्चन है। एक आपका ये असर्शन है और ये आपका रीज़न है, है ना।
देखते हैं, भारत के संवैधानिक विकास की प्रक्रिया में उत्तरदायी सरकार की स्थापना के संदर्भ में उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम की अगली कड़ी है। ठीक है, प्रश्न समझ में आ रहा है आपको, कथन समझ में आ रहा है, बहुत ध्यान से पढ़िए। भारत के संवैधानिक विकास की प्रक्रिया में उत्तरदायी सरकार की स्थापना के संदर्भ में उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम की अगली कड़ी है। ठीक है ना, मतलब हम लोग इस इस चीज़ को अच्छे से समझते हैं कि भारत का संविधान कोई एक दिन में तो नहीं आया है ना, वो हमारे लंबे संघर्षों का, हमारे अनुभवों का परिणाम रहा है ना। तो उसी में ही हम क्या है, हम संवैधानिक विकास चूँकि पढ़ रहे हैं, हमने उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम पढ़ा है, उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम पढ़ा है, तो हम ये देखते हैं कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में आंशिक रूप से क्या है, प्रांतों में उत्तरदायी सरकार की बात की गई थी। लेकिन उन्नीस सौ पैंतीस की जब बात करते हैं तो प्रांतों को क्या दे दिया गया, पूर्ण स्वायत्तता दे दी गई। मतलब वहाँ पे उत्तरदायित्व उत्तरदायी सरकार के जो है वो क्या है, ज़्यादा मजबूत तरीके से दिखाई पड़ने लगी। और एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि उन्नीस सौ उन्नीस के अगले चरण के में, यानी उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के आते आते हम क्या देखते हैं, ज़्यादा मजबूत उत्तरदायी सरकार देखते हैं, वास्तविक उत्तरदायी सरकार देखते हैं। ठीक है, उतना वास्तविक भी नहीं है चूँकि अभी हम अधीन ही हैं, है ना, लेकिन फिर भी अगर तुलनात्मक रूप से देखें तो क्या है, उन्नीस सौ उन्नीस की अगली कड़ी के रूप में उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम को देख सकते हैं, जहां ज़्यादा उत्तरदायी सरकार दिखाई पड़ती है। ठीक है, फिर यहाँ पे क्या है, आपका रीज़न बता रहा है, केंद्र में द्वैध शासन लागू कर दिया गया है ना। तो ये जो चीज़ें हैं, ये जो आपका कथन है, कथन के संदर्भ में अगर इस कारण को देखें तो क्या लगता है कि ये इसका सही कारण है? ध्यान से देखिए तो आपको ऐसा लगेगा कि इसमें चलिए ये भी सही बात है कि ऐसा हुआ है ना, और कारण में ये भी केंद्र में द्वैध शासन लागू कर दिया गया, ये भी सही बात है, लेकिन क्या ये जो है इसकी सही व्याख्या करता है? तो आपको लगेगा कि नहीं, व्याख्या नहीं कर रहा है, दोनों भले सही भले हैं, लेकिन क्या है ये इसका सही कारण नहीं है या इसकी सही व्याख्या नहीं करता है। ठीक है ना, तो यहाँ पे क्या है आपका ए और आर दोनों सही है। ठीक है, ए और आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ये ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है, इसका कारण नहीं है ये, बस इतना ध्यान रखिएगा। हुआ तो दोनों था, दोनों कथन सही है, लेकिन जो ये जो है इसका कारण नहीं है, ये ध्यान रखिएगा आप, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है कि भारत में आर बी आई की स्थापना जो है किस अधिनियम के अंतर्गत की गई थी? तो जाहिर सी बात है उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम, सीधा सीधा क्वेश्चन है, इस पर बहुत ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। अगला देखिए, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, है ना। फिर से विचार करने वाला प्रश्न है, है ना, तो विचार करते हैं।
पहला जो है, यह अधिनियम साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर आधारित था। बिल्कुल साइमन कमीशन का रिपोर्ट जो है इसमें बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा किया था, है ना, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के निर्माण में। अगला है, इस अधिनियम में महिलाओं को प्रथम बार मतदान का अधिकार दिया गया था। तो प्रथम बार मतदान का अधिकार जो है वो तो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में ही दे दिया गया था ना भाई, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में दे दिया गया था, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में नहीं। फिर तीसरा है, इस अधिनियम में महिलाओं के लिए पृथक निर्वाचक मंडल का प्रावधान किया गया था। ये जो है बिल्कुल ये सही है, ठीक है ना, ये भी सही है, ये वाला आपका गलत है। अगला है, इस अधिनियम के आधार पर उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव आयोजित किए गए थे। ये भी बिल्कुल सही है, है ना। तो सही आंसर क्या होगा भाई, एक तीन चार, एक तीन चार, ये आपका ऑप्शन सही होगा, ठीक। चलिए ध्यान रखिएगा, ये जो बहुत क्लोज टाइप के जो ऑप्शन होते हैं ना उसमें कंफ्यूजन ज़्यादा होता है, इसीलिए आप यहाँ बहुत ध्यान से पढ़िए ही। आप जब सेल्फ स्टडी करते हैं तो वहाँ भी बहुत ध्यान से पढ़िएगा, है ना। और क्वेश्चन जो है आप हर तरीके से सॉल्व करते रहिएगा। पिछले साल के जो क्वेश्चन है और भी जगह से आपको और भी सोर्सेज से आपको मिलते रहते हैं क्वेश्चन, तो वहाँ भी इसको सॉल्व कीजिएगा। वो आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, आपके कन्फ्यूज़न को दूर करेंगे वो, ठीक है। तो लगातार कोशिश करते रहिए करते रहिए जब तक आपको आपकी मंजिल नहीं मिल जाती है, ठीक है। चलिए अगला है, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के अंतर्गत स्थापित सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे, है ना। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, मॉरिस ग्वेयर इसके क्या थे, प्रथम चीफ जस्टिस थे, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्रीय बजट और प्रांतीय बजट को प्रथम बार अलग अलग किस अधिनियम में किया गया? याद आ रहा है आपको, हम लोगों ने देखा था इसको, तो ये उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में किया गया था, ठीक है ना। उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में केंद्रीय बजट और प्रांतीय बजट को प्रथम बार अलग अलग किया गया। देखिए हम जो है भारतीय हैं, हम इसको थोड़ा पॉजिटिव नज़रिए से देखेंगे इस प्रावधान को, तो हमको ये लगेगा कि चलो भाई जो प्रांतों को ज़्यादा स्वायत्तता देने के संदर्भ में हम इस ऑप्शन को देख सकते हैं कि केंद्रीय बजट और प्रांतीय बजट को प्रथम बार अलग अलग किया गया, मतलब प्रांतीय जो बजट था प्रांतीय सरकार को दे दिया गया कि आप जो है अपना बजट खुद बनाएं, है ना, वो ज़्यादा बेहतर भी है वित्तीय स्वायत्तता के लिए। तो ये चीज़ है। और दूसरी बात जो है, हम इसके बारे में ये कह सकते हैं कि ये तो हो गया सकारात्मक रूप से देखना ना, लेकिन हमेशा ध्यान रखिएगा कि अंग्रेज़ों का जो था वो उद्देश्य ये नहीं था कि वित्तीय स्वायत्तता दे दी जाए, है ना। उन्होंने जो भी, जैसे आप देखेंगे कि मेयो के समय से जो एक वित्तीय स्वायत्तता देने की कोशिश की जा रही थी और इस तरीके का जो काम किया जा रहा था, तो वो चीज़ें जो है उसका उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ जो है क्या था कि जो खर्च है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या किया जा सके, कटौती की जा सके, और जो वसूली है उसको ज़्यादा से ज़्यादा क्या किया जा सके, बढ़ा जा सके, ठीक है।
खर्च को कम करना और वसूली जो उनका वसूल करते थे टैक्स वगैरह सारी चीज़ें, उसको बढ़ाया जा सके। इसी उद्देश्य से ही वो क्या है, इस तरीके का जो है बजट को अलग करना, वित्तीय सहायता देना, इस तरह की कोशिशें जो है वो करते रहे हैं। लेकिन उसका उद्देश्य ये कतई नहीं रहा है कि वो जो है वो वित्तीय स्वायत्तता प्रदान कर दें प्रांतों को, या फिर जो भी संस्था जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वहाँ पर वित्तीय स्वायत्तता की बात करने वाली जहाँ तक बात है, तो वो वित्तीय स्वायत्तता जो है वो उनका उद्देश्य नहीं था, बल, बल्कि खर्च को कम से कम करना और वसूली को ज़्यादा से ज़्यादा करना, ये था उनका मुख्य उद्देश्य। मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ, चूँकि विदेशी सरकार थी इसलिए स्वाभाविक है ये बात, है ना, विदेशी सरकार थी इसलिए स्वाभाविक है ये बात, जिसका मतलब इस पर गुस्सा बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है ना। चलिए हम आगे चलते हैं। तो यहाँ पे ये आपको बिल्कुल क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। कथन कारण है। पहला जो है इसमें कथन, भारत सचिव का वेतन भत्ता ब्रिटेन पर भारित कर दिया गया। कारण, भारत सचिव के अभिकरणीय कार्य को उससे अलग कर दिया गया। कथन और कारण दोनों सही है। यही वजह थी ना जिसकी वजह से क्या किया गया। देखिए एजेंसी वर्क तो क्या है, ये भारत के लिए कर रहा है, है ना, तो इसका मतलब इसका वेतन जायज़ सी बात है कि भारत से ही होना चाहिए। लेकिन भारत सचिव जो है वो पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव जो वर्क कर रहा है वो क्या कर रहा है, वो ब्रिटेन के लिए कर रहा है। तो इसका मतलब जेन्युइन सी बात है और जायज़ बात है कि इसका जो है वो किससे वेतन भत्ता मिलना चाहिए, ब्रिटेन से मिलना चाहिए, है ना भाई। तो यहाँ पे कथन और कारण दोनों जो है अलग सही है, और जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या करता है। इसका मतलब आपका आंसर होगा ए, ठीक। तो ये आपका एमसीक्यूज़ है, और भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको हर जगह से मिल जाएंगे, इंटरनेट का ज़माना है तो आप सारे क्वेश्चन जो है आप वहाँ से ले सकते हैं, उसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ मेरा एमसीक्यूज़ का जो मुख्य उद्देश्य था वो ये था कि आपको एक पढ़ाई का तरीका बताना, आपके दिमाग पे जोर डालना, आपको मजबूर करना कि आप सेल्फ स्टडी बहुत अच्छे से करें, है ना। हम लोग जो है आपको सारा डायरेक्शन दे रहे हैं, भरसक कोशिश की जा रही है कि आपको मैक्सिमम जो चीज़ ज़रूरी है वो आपको दे दिया जाए, लेकिन हम ये ज़रूर चाहेंगे आपसे कि आप जो है अपनी पढ़ाई भी बहुत बेहतर तरीके से करें, ठीक है। तो आज का ये आज की क्लास यहीं तक, फिर से मिलेंगे, ठीक है, धन्यवाद।